How badly I need you now. I need you now. I need you.
तो दोस्तों मैं वापस आ गया एक और नई गेम प्ले वीडियो के साथ और आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं Minecraft. So let's play Minecraft. तो पिछले एपिसोड में जो है मैंने अपना पूरा का पूरा वुड का घर बना लिया था और उसमें जो है दो जगह भी बना दी थी एनिमल फार्म के लिए। तो मैंने यहाँ पर कुछ एनिमल्स लग रख दिए हैं। तो आज का प्लान अपना ये है कि आज हम बनाने वाले हैं एक आयरन फार्म। अब आयरन के लिए कौन माइंस में जाएगा, मेरे को तो बहुत वैसे भी बहुत डर लगता है उन मॉब से, इसलिए गेम को पीसफुल में करके रखा है ताकि मेरे विलेजर्स को भी कोई ना मार दे, क्योंकि उधर का आयरन गोले मर चुका है। दो चार विलेजर्स की संख्या पहले ही कम हो चुकी है और मुझे आयरन फार्म बनाना है, इसलिए वहाँ पर विलेजर्स का थोड़ा ज़िंदा रहना ज़रूरी है, वरना ज़ॉम्बीज आके मार डालेंगे उन सबको। बाद में जब हम आगे जाएंगे, आगे माइनिंग वगैरह करने के टाइम पे गेम को वापस से ईजी पे कर लेंगे। फ़िलहाल तो गेम पीसफुल मोड पे रखा है। तो अब चलते हैं वहाँ पर जहाँ पर अपने सारे के सारे विलेजर्स रहते हैं। तो ये रहा वो विलेज, वॉन्डरिंग ट्रेडर यहाँ पर क्या कर रहा है, और ये दो कंपोस्टर, एक तो मैं ही उठा के लेके आ गया, और जो है मैंने यहाँ पर ग्रीन स्टोन्स भी लेके आया हूँ। मैंने बनाया नहीं है, दूसरे विलेज से ये चुरा के लेके आया हूँ। यहाँ पर पास में एक विलेज है आइस के बायो में, शायद से आइस वाले बायो में है। तो इन दोनों से मैंने कोई ट्रेडिंग नहीं करी है वेपन स्मिथ। तो इनको जो है मैं अपने फार्म की जगह पे लेके जाने वाला हूँ। अब दिक्कत यह है कि भाई बीच में आती है रिवर, अब क्रॉस कैसे करूँ, मेरे पास तो रेल है नहीं कि माइन कार्ट बना दूँ उसके अंदर डाल दूँ। तो अब पहले वो जगह दिखाता हूँ जहाँ पर अपना आयरन फार्म होगा। सामान इकट्ठा करते हुए दिखाने में मेरे को कोई शौक नहीं, तुम लोगों का टाइम वेस्ट होगा, इसलिए मैंने पहले ही यहाँ पर चेस्ट के अंदर सामान रख दिया है। बीस वर्क बेंचेस और बीस बेड्स। तो मैं जो है अपना पूरा का पूरा आयरन फार्म इस खड्डे में बनाने वाला हूँ, छोटा सा खड्डा है। तो चलो यहाँ पर अपना जो है अपना आयरन फार्म बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक ब्लॉक खोदो, ये रहा एक ब्लॉक, अरे कूद जा, ओके दो तीन चार और ये पाँच, पाँचवा कूद जा, ओके। तो पाँच ब्लॉक्स का मैंने यहाँ पर खोद दिया है। अब ये दो तीन चार पाँच, ओके ये यहाँ से भी पाँच। अब पाँच बाय पाँच का मैं पूरा स्क्वायर खोद लेता हूँ अभी। तो अभी इस पूरे के पूरे खड्डे को मैं आठ ब्लॉक्स नीचे लेके जाने वाला हूँ। मतलब ये तो एक ब्लॉक खोद ही लिया है मैंने, ये दो तीन चार, अरे मैं कर क्या रहा हूँ, पाँच, ये कितना हो गए, एक नहीं, एक दो तीन चार, ओके चार ब्लॉक्स हो चुके हैं, पाँच छः, सात, आठ। मैंने जो है पूरा का पूरा स्क्वायर खोद लिया है। बाहर जाने के लिए थोड़ा गंदगी भी कर दी, वो उसको भी ज़रा साफ़ कर लेंगे। फ़िलहाल पानी डाल के यहाँ से निकलते हैं, शुक्र है इतना तो आयरन मिला ताकि मैं यहाँ पर ये कर सकूँ, बकेट बना सकूँ। मैंने जो थोड़ा बहुत आयरन पहले भी माइन कर लिया था, माइन करने के चक्कर में मैं ही मर गया। <laughs> आयरन लेने के चक्कर में मैं ही मर गया, वो भी फॉल डैमेज से दिखा रहे हैं। <laughs> फ़िलहाल जो एक खड्डा मैंने बना दिया। अभी ये जो है मैंने कचरा जो करा है उसको साफ़ कर देते हैं। ओके, अपना पूरा खड्डा बन चुका है। अब सबसे पहले यहाँ से बेड लेके आता हूँ और उन बेड्स को जो है यहाँ पर नीचे प्लेस हम लोग करने वाले हैं। अभी जो है बेड्स लेके आ गया। और अब मैंने ये ब्लॉक्स एक्स्ट्रा इसलिए लगाया ताकि यहाँ पर बेड्स लगा सकूँ। इन ब्लॉक के ऊपर एक बेड और इन ब्लॉक को तोड़ के इनके नीचे एक बेड लगाने वाला हूँ। अरे अरे गलती से बेड टूट गया, कोई नहीं, फिर से लगा लेते हैं। ये ब्लॉक टेम्परेरी ब्लॉक, उसके ऊपर बेड। अब यहाँ से जो है मैं इन दोनों ब्लॉक्स को तोड़ के यहाँ नीचे एक दूसरा बेड लगा दूंगा। अब ऐसे ही जो है मैं यहाँ पर पूरे बीस बेड्स बनाने वाला हूँ। ये तोड़ो। अभी जो है बेड्स बन चुके हैं। अब विलेजर्स के लिए एक खड़े होने का प्लेटफॉर्म बना देता हूँ ताकि यहाँ पर विलेजर्स आराम से अपना काम कर सके। उनको बेड्स को ज़्यादा टच नहीं हो पाएंगे, बेड्स के कनेक्ट ज़रूर हो जाएंगे लेकिन बेड्स पर सो नहीं पाएंगे बेचारे। <laughs> खैर, इस पूरी जगह को फील करना था और मैं ये क्या हो गया। अबे मेरे को सोना नहीं है, मेरे को ऊपर चढ़ना है भगवान। अरे भैया चढ़ू कैसे मैं? चलो सो ही जाते हैं, नाइट तो स्किप हो जाएगी, वैसे भी स्किप करके क्या ही फ़ायदा, मॉब्स तो है नहीं। खैर अब यहाँ पर जाऊँ कैसे, ऊपर कैसे चढ़ूँ, पानी का बकेट यूज़ करूँ क्या? हम्म, इसके ऊपर ब्लॉक वैसे प्लेस नहीं होगा। हम्म, क्राउच करके भी कुछ नहीं फ़ायदा, ये एक ब्लॉक तोड़ना ही पड़ेगा। ओके, अब वापस से ये पूरा का पूरा फिल कर देता हूँ। ये हो गया, यहाँ ये आधी साइड फिल हो गई, ये बच्ची कुछ आधी साइड फिल कर देते हैं। तो ये बन चुका है पूरा विलेजर्स के लिए खड़े होने का पूरा इंतज़ाम। अब मैं जो अपने वर्क बेंचेस लेके आता हूँ उन विलेजर्स के लिए। अभी चलते हैं यहाँ से सीधा नीचे। बच गया भैया, हड्डी टूट जाती। फ़िलहाल यहाँ पर अपने वर्क बेंचेस लगा देते, टेढ़े मेढ़े कैसे भी लगा देते। चलो तो अभी जो है मैंने पूरे बीस फ्लेचिंग टेबल्स यहाँ पर लगा दिए। फ्लेचिंग टेबल बनाना ज़्यादा आसान होता है। तुमको लगता है कंपोस्टर, तो कंपोस्टर भी बना सकते हैं ना, क्या पता कंपोस्टर लगा के काम करेगा फार्म कि नहीं। मैंने तो भैया यूट्यूब में ये, ये देखे थे फ्लेचिंग टेबल्स, शायद से काम कर जाएगा। पानी का क्या करें, पानी को इधर रहने देते हैं, विलेजर्स के लिए थोड़ा आसान हो जाएगा यहाँ पर उतरना, उतरने के लिए। पहले यहाँ पर एक थोड़ा सा बीच में पानी डाल देता हूँ, इसको लिफ्ट को भी बंद करना पड़ेगा। फ़िलहाल बीच में पानी डाल देता हूँ ताकि उन विलेजर्स को फॉल डैमेज ना पड़े। ओके, अब यहाँ से ऊपर चलते हैं। लो आ गया। अब इस पानी को कलेक्ट करके उन विलेजर्स को लाने का पूरा इंतज़ाम करते हैं। तो ये रहे वो विलेजर्स जिनसे मैंने अभी तक कोई ट्रेडिंग नहीं करी है। इन दोनों को लेके जाऊंगा। ये दूसरा विलेजर आए, तू कहाँ से आ गया? अच्छा यही विलेजर है, मैं सोचूं भाई तीसरा कहाँ से आ गया। तो मैं जो है यहाँ पर पूरी वाटर स्लाइड बनाने वाला हूँ, तो पूरा वाटर स्लाइड बना के बाद में आपसे मिलता हूँ। अब ये इतनी बड़ी वाटर स्लाइड मैंने बना दी है, बहुत सारे डर्ट इकट्ठा करी थी भाई, वो डर्ट का इस्तेमाल करके मैंने बना दी। अब ये रही अपनी पूरी वाटर स्लाइड। अब यहाँ से विलेजर्स को लेके जाएंगे। पहले लो बैठ भी गया, कौन सा है भाई तू? एक मिनट, इसको लेके जाएंगे। अबे तेरे से नहीं भाई, मैंने तेरे से ट्रेडिंग करी है, तू कहाँ से आ गया? ये देख लो, इससे ट्रेडिंग करी है मैंने, जिससे ट्रेडिंग करी है उसको तो नहीं लेके जाना होता है ना। तू कहाँ से आ गया? निकल, मेरे को ये वेपन स्मिथ चाहिए। ओके अब वेपन स्मिथ सर जी घुसो अंदर, घुसो बोट में, घुस जा, घुस जा बोट में। ओके बोट में, अबे तेरे को इसको बोट में घुसने का तेरी ऐसी की तैसी, उतर उतर नीचे। हाँ मेरी कुल्हाड़ी टूट टूट गई, लेकिन तोड़ूंगा इसको। उतर उतर नीचे, मेरे पास दूसरी कुल्हाड़ी है, तू मरेगा। चलो अब इसको यहाँ से लेके चलते हैं। वो देखो विलेजर मर गया, इन लोगों ने ब्रीडिंग वापस से चालू कर दी। करते रहो ब्रीडिंग, मैं तो इसको लेके चला। अरे आउट टेढ़ा हो गया मैं, बोट टेढ़ी हो गई, सीधा कर देते हैं। ओके चलो इसको लेके चलते हैं अपने अपने आयरन फार्म की तरफ। चलो ज़रा इसको ऐसे भी देख लो तुम, मेरे को घूर रहा है <laughs> मेरे को कहाँ लेके जा रहा है सोच रहा है वो। <laughs> ये विलेजर्स घूरते बहुत ज़्यादा है, ये देखो इधर उधर घूर रहा है, वापस से मेरे को देख रहा है। डेढ़ सौ ब्लॉक इसलिए इसका देखो अभी तक कनेक्शन टूटा नहीं है शायद से, अपने वर्क ब्लॉक से कनेक्शन ज़्यादा टूटा नहीं है, इसलिए अभी तक वेपन स्मिथ ही बना है। वेपन स्मिथ नंबर दो, चलो आने दो। बोट तो पहले से लगी हुई है, चल आ जा भाई। बोट लगता है मैंने थोड़ी उल्टी लगा दी क्या? <laughs> लगता है बोट उल्टी लगा दी, चेक करते हैं। उल्टी लगा दी भाई पहले इसको। हैं अबे इसने ये क्या कर लिया? <laughs> ग्रीन स्टोन वाला बंदा सीधा ये हो गया, क्या बोलते हो वो स्टोन कटर वाला बंदा। पहले बोट को प्लेस करता हूँ, इसका हिसाब बाद में करता हूँ। इसका स्टोन कटर काटना पड़ेगा वरना ये उधर ही जाके चिपक के बैठ जाएगा। स्टोन कटर तोड़ो इसका। लो बन गया ये वापस से वेपन स्मिथ। अब इसको वापस से बोट में घुसाना पड़ेगा। बेबी विलेजर तू क्या वापस से पुनर्जन्म लेके आया है? जिसको मारा था लगता है वापस से पुनर्जन्म लेके आया है। उतर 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 नीचे।
चलो अब इसको लेके चलते हैं यहाँ से। बड़े शैतान होते हैं बेबी विलेजर, एक जगह टिक के खड़े नहीं रहते, इधर उधर भागते रहते हैं। अगर गेम को मैंने इजी पे कर दिया होता ना, ये जो वेपन्स में देख रहे हो वो भी नहीं बचता अभी, पूरा विलेज खाली हो जाता। ये इधर उधर भागते रहते हैं, रात रात भर सोने, बेड पर सोने तक नहीं आते ये लोग। जंगल में जाते हैं वो भी, इधर आसपास नहीं घूमते, जंगल में जाते हैं। आयरन गोलम नहीं है तो क्या क्या जियोगे तुम लोग? आयरन गोलम में रक्षा क्या भाई उनका, वरना इन आयरन गोलम के बगैर तो इनका घंटा कुछ नहीं होने वाला। अब इतना बड़बड़ मैं क्यों कर रहा हूँ? <laughs> इसको लेके चलता हूँ ना सीधा अपने जगह पे। वाटर स्लाइड वैसे कैसे लगी कमेंट करना। कमेंट लोग करते नहीं हो, बस व्यूज़ देखते हो, बस वीडियो ज़रा से देख के छोड़ देते हो। पूरी वीडियो देखा करो, और अगर अभी तक अच्छी लग रही है ये वाटर स्लाइड के लिए तो कम से कम लाइक करो, और ये कमेंट में लिखो कितने कैसी लगी। कमेंट करने में कोई जीएसटी नहीं लग रहा है। अभी ये जो तोड़ देता हूँ बोट, वरना ये पता नहीं कौन सा ग्लिच आ गया इसके अंदर, सीधा दीवार में भिड़ जाता है। ये देख लो बन गया ये अपना क्या वो फ्लेचर। प्रॉब्लम इसमें ये हो जाती है कि एक विलेजर को मिले के आ गया, बेचारा बोट के साथ सीधे दीवार के अंदर घुस गया, और दीवार के अंदर घुसने की वजह से मर गया वो विलेजर। ये दूसरा विलेजर है, इसलिए इसको आराम से लेके जाना पड़ेगा। जा अंदर जा अभी सीधा। मैंने अंदर का पानी पहले से सुखा दिया था, क्योंकि पानी के फ्लो की वजह से बोट को ज़्यादा ही दीवारों में घुस घुस रही थी, तो पानी यहाँ का सूख चुका है। अब जो है ब्रेड लाके इनकी ब्रीडिंग स्टार्ट करवाते हैं। दो फ्लेचर अपने आ चुके हैं, जो जिनसे कोई ट्रेडिंग वेडिंग मैंने करी नहीं है। अब जो है यहाँ पर मैं ब्रेड लेके आ चुका हूँ। अब ब्रेड जो है पूरी डाल देते हैं ना, इतनी कंजूस मारवाड़ी काय को करना है, पूरी ब्रेड डाल दो, जितनी ज़रूरत होगी उतनी ब्रीडिंग करेंगे, ज़्यादा ब्रीडिंग तो करते नहीं है। ये देखो एक विलेजर को दो, ये दूसरे विलेजर को अपने आप ऑटोमेटिकली देता है। हमको कुछ ज़्यादा करने की कोशिश, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एक विलेजर को ब्रेड दो सारी, वो दूसरे विलेजर को खुद ही ब्रेड सप्लाई करेगा और खुद ही उसके साथ ब्रीडिंग चालू कर देगा। बेड है इसलिए। वो देखो लो हो गई इनकी ब्रीडिंग चालू। हम्म, टाइम लग रहा है क्या? चलो आ गया। अब मैं मिलता हूँ पूरे बीस विलेजर, वो भी बड़े बीस विलेजर होने के बाद। तब तक तो भैया बहुत देर हो जाएगी।
2,000 years later.
अभी जो है अपने विलेजर्स बड़े हो चुके हैं। अब मैं उनके ऊपर एक ब्लॉक प्लेस कर रहा हूँ ताकि जो है उन एक प्लेटफॉर्म बन जाए अपना गोलेम का किलिंग चेम्बर। फ़िलहाल जो है एक ब्लॉक थोड़ा सा तोड़ के यहाँ पर नीचे जाके जो है कुछ ये कर देते हैं सबसे पहले। और टॉर्च वॉर्च लगानी पड़ेगी ताकि मैं नीचे जाके जो है ये कर सकूँ, टॉर्च लगा दूँ ताकि कोई भी मॉब जो है यहाँ पर स्पॉन ना हो।
हम्म, कैसे जाऊँ मैं? <laughs> मेरे को टॉर्च लगानी है भैया, वरना मॉब अंदर आके इनका बैंड बजा डालेंगे। फिलहाल इसको तोड़ के यहाँ पर अंदर घुस जाता हूँ मैं। अंदर घुस के इधर टॉर्चेस लगा देते हैं। ये देखो अपने पूरे के पूरे बीस विलेजर्स हो चुके हैं। अभी अंदर आने की कोशिश करेंगे। हैं? ये ऊपर ऊपर मत चढ़ गया भाई, ये तो स्पॉन भी हो गई। अगर इसको हाथ मारा होता ये मेरे को हाथ थोड़ा मारेगा। ये ये ढाई किलो का हाथ। ये देख लो दो दो आयरन गोलेम इतने जल्दी स्पॉन भी हो गए। फिलहाल यहाँ पर पूरा डर्ट से फिल कर देते हैं। ओके, अब इनको मारना पड़ेगा। ये देख लो विलेजर्स के साथ नीचे ही कूद गया वो गोलेम। सबसे पहले इधर इनका प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा। इसको बाद में मारूंगा, ये जब तक इधर जिंदा है तब तक दूसरा स्पॉन नहीं होगा। और दिक्कत यह है कि ये जब तक इधर नीचे ही पड़ा हुआ है, दूसरा मैं उधर ब्लॉक भी नहीं लगा सकता। अब ब्लॉक लग क्यों नहीं रहा? मैं टैप तो कर रहा हूँ ना, मैं खड़ा क्यों? ये देख लो इधर क्या चल रहा है। ये देख लो मेरे को घूर रहा था, मैंने जैसे इसको देखा नज़र घुम घुमा ली इसने। बिल्लियाँ अभी स्पॉन होती रहती हैं इधर। ये देखो मेरे को देख के डर रही है। <laughs> कुछ नहीं करूँगा प्यारी बिल्ली। अरे ये क्या, ये क्या हुआ? डबल ब्लॉक कैसे लग गया? अबे गोलेम, ये गोलेम की वजह से लग नहीं रहा यार ब्लॉक। रुको पहले यहाँ से बाहर चल के इस गोलेम को तोड़ना पड़ेगा, दोनों गोलेम्स को मारना पड़ेगा, वरना भैया ऐसा ना हो कि एक गोलेम को मारूं, नीचे वाले गोलेम को मारूं, ये ऊपर वाला गोलेम मेरे पे चढ़ जाए। ओके, अब जो है इसको भी तोड़ना पड़ेगा, मारना पड़ेगा। हम्म, क्या करूं, जाके अपने आयरन की स्वॉर्ड लेके आता हूँ सबसे पहले तो। तो मैं अपने आयरन की स्वॉर्ड लेके आ गया और ये दोनों के दोनों आयरन गोलेम अंदर घुस चुके हैं। टॉर्च भी लेके आनी पड़ी, टॉर्च भी लेके आ गया। सबसे पहले इस ब्लॉक को तोड़ो, वरना इसके ऊपर से सीधा ऊपर चढ़ने वाले हैं। अब भी मैं थोड़ा सा ऊपर हूँ तो मेरे को ये कुछ नहीं उखाड़ सकते, मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकते। अब मरो, मेरे को आयरन की भी ज़रूरत है, हॉपर भी बनाना है और हॉपर बनाने के लिए मेरे पास आयरन ही नहीं है। तो आयरन मेरे को ऐसे आयरन गोलेम्स को मार के इनसे लेना पड़ेगा। मरो। तो मैंने दो आयरन गोलेम्स को मार दिया है। अब उनसे जो है जो मुझे आयरन मिला है उससे एक हॉपर बना लेते हैं ताकि ये अपना कलेक्शन सिस्टम बन सके। मेरे पास आयरन बिल्कुल भी नहीं है। उस आयरन से जो है मैंने अपने दो चार टूल्स ही बना लिए, टूल्स और आर्मर कह सकते हो बना लिया है मैंने। पूरा आर्मर मैंने पिछले एपिसोड में बना लिया था अपना आयरन का। खैर अभी वेट करते हैं दूसरे आयरन गोलेम्स को स्पॉन करके उनसे हॉपर लेने का।
आयरन गोलेम स्पॉन हो रहे हैं कि नहीं? एक मिनट, अरे ये देख लो, आ दूसरा भी गोलेम स्पॉन हो गया। चलो दोनों स्पॉन हो तो रहे, काम तो कर रहा है अपना आयरन का फार्म। अब जो है पानी कलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर अभी तक किलिंग सिस्टम बनाया नहीं, किलिंग और कलेक्टिंग सिस्टम तो मुझे जो अपनी स्वॉर्ड से इनको मार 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 के इनको लंगड़ा करना पड़ेगा। आयरन की स्वॉर्ड का क्या है, बलिदान सो बलिदान, बाद में क्या बहुत सारा आयरन आएगा अपने हाथ में, आयरन ही आयरन। आयरन में सो जाओ, आयरन में खेलो। चलो मर गया ये भी। अब मेरे को आयरन मिल गया। कैट से मेरे को पता नहीं ये अपना अपने आप ऑटोमेटिक स्ट्रिंग फार्म भी बन जाएगा, क्योंकि कैट्स को अगर आप मारोगे तो आपको स्ट्रिंग मिलती है इसके अंदर, और कैट्स अपने आप स्पॉन हो जाती है। इससे स्ट्रिंग विंग मेरे को मिल जाएगी शायद से। खैर अब जो है अब दूसरा एक और अपना ये बना लेते हैं आयरन का, क्या बोलते हैं, हॉपर, कुछ ऐसी रेसिपी है ना उसकी। इसमें थोड़ा सा कठिन है, प्रेस करके रखना पड़ता है वो। दो हॉपर्स बन चुके हैं, ये तीसरा हॉपर, ये तीसरा हॉपर बन गया। चलो तीन हॉपर, सो तीन हॉपर, बाद में एक और हॉपर एक्स्ट्रा बना लेंगे। फिलहाल चेस्ट को अंदर रखो और यहाँ पर छोटा सा कलेक्टिंग सिस्टम ही बना देते हैं पास में। हम्म, कहाँ पर बनाऊँ मैं, सोच रहा हूँ कहाँ पे कलेक्टिंग सिस्टम बनाऊँ, इस साइड, उस साइड, किस साइड। यहाँ पर स्टेयर्स है ना, चलो यहीं पर बना लेता हूँ मैं, यहीं पर बना लेते हैं फ़िलहाल। तो ये यहाँ पर ब्लॉक लगा देते हैं। अब ये जो है पूरा इस साइड का हो गया ना, ये यहाँ का तोड़ के देखता हूँ मैं। ये देखो, वो देखो वापस से स्पॉन भी हो गया। ओके, यहाँ पर एक ब्लॉक लगाया क्यों मैंने, मेरे को तो इधर हॉपर चाहिए। हम्म, यहाँ पर हॉपर चाहिए मेरे को, लगेगा क्या? मेरे को लगता है थोड़ा एक ब्लॉक नीचे तोड़ना पड़ेगा क्या। हम्म, समझ में नहीं आ रहा, चल क्या है। ये देखो बिल्ली भाग रही है। क्या है, कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन चल रहा है मेरे को, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कैसे करूँ मैं, तोड़ क्यों नहीं रहा ब्लॉक, मैं पागलों की तरह खड़ा क्यों हूँ। खैर अपने हॉपर्स और चेस्ट को चाहे सबसे पहले चेस्ट प्लेस कर देते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पर। अरे मैं जंप ही नहीं कर पा रहा, ऊपर का ब्लॉक तोड़ो, इसको भी तोड़ो। ये पहले चेस्ट, ये हो गई डबल चेस्ट। अब सबसे पहले इसका ये ब्लॉक तोड़ के यहाँ से आगे जाना पड़ेगा। ये हॉपर्स प्लेस कर देते हैं यहाँ पर। पहले इसको कनेक्ट कर देता हूँ ये हॉपर। अरे बिल्ली, चलो ये हो गया। अब जो है यहाँ पर दो तीन हॉपर्स और लगा देते हैं। मेरे पास दो ही हॉपर्स हैं फ़िलहाल, तो दो हॉपर्स लगा देते हैं जैसे तैसे। पत्थर, अरे भैया स्टोन मेरे हाथ में आएगा ही नहीं, जाने दो। इस हॉपर से ये कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर एक और हॉपर लगा देता हूँ मैं।
अरे तू मेरे से टकरा क्यों रहा है? अबे हट ना।
Excuse me, English or Spanish?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend.
Okay, पता नहीं यहाँ पर एक छोटा सा विलेजर कहाँ से अटक गया। आप क्या बोलते हैं वो वॉन्डरिंग ट्रेडर। और ये कौन सा जीव है भाई? हाँ ये तो छोटू सा जीव कौन है भाई? मेरे ब्लॉक के ऊपर दो चार आ जाएंगे ऐसे जीव। कछुआ इतना छोटा। खैर अभी अपने फार्म की तरफ चलते हैं। क्या हुआ उधर? तो दो आयरन गोलम स्पॉन हो चुके हैं। मेरे को एक और हॉपर चाहिए तो एक और आयरन गोलम की बलि देनी पड़ेगी, मतलब अपने स्वॉर्ड की हेल्थ की बलि देनी पड़ रही है मेरे को फिलहाल तो। अबे एक जगह पे रुकना, रुकना, एक जगह पे मारने के लिए रुकना, मारने के लिए तो कम से कम रुक। चलो तेरे बारी, अब तू भी मरेगा उसके साथ। मारना। अरे भाई कितनी ज़्यादा हेल्थ है, कोई नहीं, अच्छा है ज़्यादा हेल्थ है, अच्छा है हमारे लिए लड़ते हैं ये दोनों, वैसे भी गोलम अपने लिए ही लड़ते हैं। खैर अब जो है मैंने यहाँ पर लगा दिया है पूरा पानी। ये देखो बाहर भागने की कोशिश कर रही है। अभी फ़िलहाल हॉपर्स बना देते हैं यहाँ पर, और रात भी हो रही है। चेस्ट नहीं है क्या मेरे पास? वहाँ से तोड़ के लेके आने पड़ेगी लगता है। चेस्ट ही नहीं है मेरे पास, दो चेस्ट थी उसने तो डबल चेस्ट बना ली। ये चेस्ट तोड़ के लेके चलते हैं, वैसे भी ऐसे ही खाली पड़ी हुई है चेस्ट। चलो ऐ ये क्या है? <laughs> What a coincidence, मेरे बोर्ड पे एक काली शिप और एक काला घोड़ा चढ़ गया।
चीन टपाक डम डम।
<laughs> दोनों के दोनों काले। अंधेरे की वजह से तो काले नहीं है, लेकिन नॉर्मली काले हैं। भाई मेरे पास नेम टैग नहीं है, नेम टैग होता तो उनको ऐसे ही नेम, नेम टैग दे देता मैं, लेकिन अपने पास है नहीं। फिलहाल यहाँ से नीचे चलते हैं और अपना जो ये ब्लॉक है उसको भी तोड़ देते हैं। मैं पिकैक्स का यूज़ क्यों नहीं कर रहा? ये देखो बिल्ली भाग रही है। खैर अब जो है यहाँ पर एक ये तो स्टोन मेरे को मिलेगा नहीं। अम, अरे मैं तो हॉपर बनाना ही भूल गया भाई, मैं तो हॉपर ही बनाना भूल गया। फिलहाल टेम्परेरी इसको यहाँ पर लगा देते हैं और ऊपर चल के हॉपर बना पहले क्राफ्ट कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। अरे पानी नहीं, पानी, पानी कलेक्ट करना है मेरे को। ओके अपना हॉपर बनाना स्टार्ट करते हैं। बीच में चेस्ट, साइड में दो हॉपर, दो आयरन इंगट, नीचे एक इंगट, और ये हो गया हॉपर। ओके तीन हॉपर हो गए, एक्स्ट्रा तीन आयरन बच गया अपना। अब जो यहाँ पर अपना ये बना लेते हैं। अरे हट ना, बिल्ली भी बीच में आ रही है। चलो अब ये यहाँ पर लग गया अपना पर ये बन गया अपना कलेक्टिंग सिस्टम। अब किलिंग सिस्टम के लिए मेरे को चाहिए यहाँ पर साइन बोर्ड्स और बकेट ऑफ लावा। लावा तो इधर पास में ही पड़ा है तो मैं वो लावा लेके आ जाऊंगा। बहुत सारा पूरा लावा का पूरा का पूरा लावा पूल है इधर। अरे इस पे क्लिक क्यों हो रहा है? क्या काम कर रहा है कि नहीं चेक कर देते हैं पहले। चिकन का डाल दिया इसके अंदर, लो चेस्ट में आ रहा है, मतलब काम कर रहे हैं, मतलब तीनों वहाँ पर सही से काम कर रहे हैं, चेस्ट के अंदर सामान भेज रहे हैं। तो फिलहाल चलते हैं यहाँ से और साइन बोर्ड्स लेके आते हैं। तो मैं वापस आ गया और साइन बोर्ड्स लेकर, और ये देखो दोनों के दोनों आयरन गोलम स्पॉन हो चुके हैं। फ़िलहाल तो मैं यहाँ पर साइन बोर्ड्स लगाने पड़ेंगे। अबे यार एक दूसरे को, ये बिल्ली उनको धक्का मार रही है, मेरे को देख के न डर के मारे धक्का मारे। हटो ना बे साइड से, वहाँ पर जाके आपस में खेलो। ओके यहाँ पर पहला एक साइन बोर्ड लगेगा, यहाँ दूसरे साइड पे एक साइन बोर्ड लगेगा, नीचे एक साइन बोर्ड लगेगा, उससे जुड़कर एक आगे साइन बोर्ड लगेगा। अब यहाँ से ऊपर चलते हैं सबसे पहले तो, और ये जो मैंने एक्स्ट्रा एक साइन बोर्ड लगाया है आगे, उस साइन बोर्ड से जोड़ के एक साइन बोर्ड आगे लगेगा, लग जाए। चलो लग गया अपना एक साइन बोर्ड। अब जो है इसके अंदर बीच में मैं डालूंगा लावा। अब यहाँ बीच में लावा आएगा, लावा लेके, लेके जाते हैं पहले। हम्म, पहले मैं क्या सोच रहा हूँ, पानी का, का क्या करूँ मैं, वाटर बकेट है ना, पानी ऐसा करते हैं नीचे उधर ब्लॉक रख देते हैं, क्योंकि पानी का फ्लो भी तो चाहिए इन सबको, इन दोनों को नीचे लाने के लिए। तो यहाँ पर एक ब्लॉक, इसके ऊपर पानी, ऊपर नहीं चढ़ना है तेरे को, ऊपर नहीं चढ़ना है, ऊपर चढ़ने आ रहा है वो बंदा, वो गोलेम ऊपर चढ़ने आ रहा है। फिलहाल तो लावा बकेट लेके आते हैं। चलो ये रहा वो लावा पूल। ये क्या हो गया भाई, लगता है गलती से इधर पानी पड़ गया, जिसकी वजह से वो सारा का सारा लावा ऑब्सीडियन बन गया। खैर कोई नहीं, यहाँ पर अभी लावा अपना डाल लेते हैं इसके अंदर बीच में। चलो ये बन गया लावा, जहाँ पर एक किलिंग चेम्बर होगा। अभी इसके अंदर एक और पानी ले, थोड़ा सा और पानी ले लेते हैं। अच्छा वो इतनी लंबी मैंने स्लाइड बना दी। अब उस साइड पर भी ब्लॉक लगा के पानी डाल देते हैं ताकि ये सारे के सारे बीच में आ जाए। ये लगा ब्लॉक, ये उसके ऊपर पानी। चलो अब मरना स्टार्ट हो जाएंगे ऐसे आयरन गोलेम्स। तो ये आयरन गोलेम मर गए। अब ज़रा नीचे चल के देखते हैं कि कितने आयरन इंगट कलेक्ट हो गए। ये देखो आठ आयरन इंगट कलेक्ट हो गए। अब यहाँ पर थोड़ा एक दो घंटे का, एक, एक घंटे का ए एफ के करते हैं यहाँ पर।
One hour later.
तो एक घंटे बाद लगभग दो स्टैक्स हो चुके हैं और ये दो स्ट्रिंग <laughs> मुझे लगा ही था बिल्लियों से दो एक दो स्ट्रिंग मिले जाएंगे। तो अब यहाँ से बाहर चलते हैं और ये देखो और गोलेम स्पॉन हो रहे हैं। ये देखो एक साथ दोनों हो गए, वाह। तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे ऐसी किसी मज़ेदार धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।